बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 86 के बारे में। क्या कह रहा है क्वेश्चन नंबर 86 देखिएगा। क्वेश्चन नंबर 86 आपको कह रहा है फाइव पाई बाई थ्री जो कि रेडियन में है, उसको आपको डिग्री में बदलना है। तो सबसे पहले तो आपको रेडियन और डिग्री में रिलेशन क्या होता है वो पता होना चाहिए। तो उसको हम थोड़ा सा समझ लेते हैं, फिर इस पार्ट के जितने भी क्वेश्चन हैं उनके बारे में बात करते हैं। तो क्या होता है रिलेशन देखिएगा। तो रिलेशन हम समझते हैं, जो कोण है, जो एंगल है, उसकी दो इकाइयां हैं हमारे पास, एक तो है डिग्री और दूसरी है रेडियन। तो क्या रिलेशन होगा, तो देखिएगा पाई ये है सी लिखा ऊपर, मतलब इस पूरे को बोलेंगे हम पाई रेडियन, जो कि बराबर होता है डिग्री में किसके, 180 डिग्री। तो पाई रेडियन बराबर 180 डिग्री है, तो एक रेडियन, सी का मतलब आप समझ रहे हैं रेडियन, तो एक रेडियन बराबर क्या होगा, 180 डिग्री अपॉन क्या, पाई। और पाई का मान हम सबको पता है कितना होता है, पाई का मान होता है बाईस बटा सात। तो लिख लेते हैं पाई की वैल्यू बाईस बटा सात, एक सौ अस्सी डिग्री बाईस बटा सात, तो सात कहाँ चला गया, ऊपर चला गया। क्या ये सॉल्व हो सकता है अभी भी? बिल्कुल, दो से गया, बिल्कुल दो से गया, नौ का तीन, नौ का सात से कर लेते हैं तो कितना हो गया ये 630 बटा में कितना, ग्यारह। तो हम कह देंगे कि एक रेडियन जो है वो 630 बटा ग्यारह डिग्री के बराबर होता है, ऐसा हम कह सकते हैं। ठीक है, अब इसको भी हम आगे और सॉल्व कर सकते हैं। कैसे, जैसे कि डिग्री के बाद में मिनट और सेकंड तक हम लेकर जा सकते हैं, तो मिनट और सेकंड वाला क्या कंसेप्ट है वो भी जरा देख लेते हैं। तो देखिएगा उसे भी कि एक मिनट जो है वो हम, या फिर एक डिग्री जो है, एक डिग्री साठ मिनट के बराबर होती है, ठीक है, और जो एक मिनट होगा वो किसके बराबर होगा, एक मिनट आपके साठ सेकंड के बराबर होगा, पता है आपको जैसा कि। तो देखिएगा ये जब ऊपर एक लाइन खींची जाएगी तो ये मिनट को बताएगी, और जब डबल लाइन खींच देंगे तो ये सेकंड को बताएगी। तो एक डिग्री साठ मिनट के बराबर हो गया और एक मिनट साठ सेकंड के बराबर हो गया। तो इसको ध्यान में रखते हुए ये जो आपके एक रेडियन की वैल्यू डिग्री में आई है 630 बटा ग्यारह, इसको मिनट और सेकंड तक लेकर जाते हैं तो वो कैसे लेकर जाएंगे देखिए सर। जैसा कि हम पिछली वाली स्लाइड से आंसर देखें कि one radian is equals to six thirty upon eleven, ये आ रखा हमारे पास, आप देख सकते हैं one radian is equals to six thirty upon eleven आ रखा है डिग्री में, और one degree is equals to sixty minute और one minute is equals to sixty seconds. चलिए तो अब इसको और आगे सॉल्व करना है तो हम कर सकते हैं, अच्छी कैलकुलेशन है, देखिएगा।
630 में 11 का भाग दीजिए, जा रहा है। सबसे पहले कितनी बार जाएगा? सबसे पहले पाँच बार जाएगा, ये गया पाँच, तो कितना हो गया ये पचपन, कितना रह गया पाँच और तीन, ये रह गया आपके आठ, तो ये हो गया अस्सी। अब कितनी बार जाएगा? अब सात बार जाएगा, तो ये गया सात बार, तो ये हो गया सेवेंटी सेवन। अब कितना रह गया? तीन रह गया, तो ये आ गया आपके पास क्या? आपके पास ये आ गया सत्तावन डिग्री, ठीक है। तो इसका मतलब जो आपका एक रेडियन है जो कि 630 बटा ग्यारह डिग्री में है, आप इसको लिखना चाह रहे हैं मिनट और सेकंड में, तो सत्तावन डिग्री तो आपके सामने आया अभी तक, ठीक है। और ये तीन जो है, ये जो शेषफल बचा है ये भी डिग्री का ही है, ये जो शेषफल रिमाइंडर बचा है ये भी डिग्री में ही है, तो तीन डिग्री। अब इस डिग्री को हम बदलेंगे किसमें? मिनट में। तो हम देखेंगे कि हमें पता है कि एक डिग्री का मान किसके बराबर होता है? साठ मिनट के। तो इस तीन डिग्री को अगर मैं बदल दूँ मिनट में, तो साठ से मल्टीप्लाई कर लिया तो ये हो गया 180 मिनट। अब इसमें भी भाग किसका देना अभी ग्यारह का, तो इसमें भाग देते हैं अब ग्यारह का। कितनी बार जा रहा है सबसे पहले? सबसे पहले ये चला जाएगा एक बार, कितना रह गया सात, फिर ये कितना हो गया जीरो, कोई दिक्कत नहीं। अब कितनी बार जा रहा है? अब जा रहा है छह बार, तो ये आ गया छह बार कितना सिक्सटी सिक्स, अभी भी कितना रह गया चार, ठीक है। तो ये सोलह क्या आया आपके पास मिनट, और इसमें लिखते हैं सत्तावन डिग्री यहां से मिला, सोलह मिनट यहां से मिल रहा है आपको, तो ये लिखा हमने सोलह मिनट, ठीक है। और ये चार जो है ये भी किसमें आया आपके, ये चार भी मिनट में ही आया है। अब मिनट से आगे हमको सेकंड में जाना है, तो जैसा कि हमको पता है कि एक मिनट में साठ सेकंड होते हैं, तो ये मिनट कितना आया, चार मिनट शेषफल बचा है, हमें तो पूरा भाग देना अभी। तो इस मिनट को अब हम बदलते हैं किसमें, इस मिनट को हम बदलते हैं अब सेकंड में, तो इसका मल्टीप्लीकेशन साठ से, तो ये हो गया 240 सेकंड। अब 240 सेकंड में भी अभी किसका भाग देना, ग्यारह का, तो 240 सेकंड में भी हम ग्यारह का भाग दे देते हैं, तो ये लीजिए 240, इसमें भाग दिया जा रहा है ग्यारह का। कितनी बार जाएगा? सबसे पहले दो बार, तो ये गया कितना हुआ, फिर कितना आया ये टू, और ये कितना जीरो। अभी भी जा रहा है, कितनी बार जा रहा है, एक बार, तो ये आया एक, और ये 21 क्या आया सेकंड, तो 21 सेकंड भी हम यहाँ से ले लेते हैं, तो इसका मतलब ये हो गया 21 सेकंड। तो फाइनली अगर हम कहें कि जो एक रेडियन जो होता है वो डिग्री में तो 630 बटा ग्यारह डिग्री के हो गया, और पूरा अगर मिनट सेकंड तक हम जाएं तो वो होता है एक रेडियन is equals to सत्तावन डिग्री 16 मिनट 21 सेकंड। और वो ये रहा आपके सामने तरीका, क्योंकि एक बार एग्जाम में पूछा गया है कि वन रेडियन कितने मिनट डिग्री सेकंड के बराबर होता है, तो सत्तावन डिग्री 16 मिनट 21 सेकंड के बराबर होता है। वो कैसे आया ये रहा आपके सामने। अभी भी शेषफल बच रहा है पर सेकंड आ चुका है, अब आपको और आगे जाने की जरूरत नहीं है। तो ये थोड़ा बहुत हमने कंसेप्ट समझा।
कि किस तरीके से हम परिवर्तित करते हैं रेडियन डिग्री इनको, और ये जो हमारा पार्ट है जो कि त्रिकोणमिति का अंतिम पार्ट है, मतलब इस पार्ट में ये ट्रिग्नोमेट्री चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा। तो इस पार्ट के जितने भी क्वेश्चंस हैं जो अभी हमने ये कॉन्सेप्ट समझा है उसी के अकॉर्डिंग होंगे। चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 86 के बारे में। क्या कह रहा है 86 देखिए, 5 पाई बाई थ्री रेडियन को डिग्री में बदलना है, बदल देते हैं। डिग्री में बदलना है तो आप कुछ मत कीजिए, जो आपका पाई रेडियन है उसको डिग्री में लिख लीजिए। तो पाई रेडियन डिग्री में किसके बराबर होता है, आपने देखा है, पाई रेडियन डिग्री में बराबर होता है 180 के, तो लिख लेते हैं बस। ये लिख लिया पाई रेडियन का मान डिग्री में 180, ये कैंसिल हो गया, ये आ गया कितना 300। तो फाइनली आंसर आ गया कितना 300 डिग्री क्वेश्चन नंबर 86 का। तो इसी क्वेश्चन नंबर 86 के साथ मैं राकेश चौधरी आपका मैथमेटिक्स टीचर welcome करता हूं आपका Digital Tyari के यूट्यूब चैनल पर। जैसा कि आपको पता है हम बात कर रहे हैं राकेश यादव क्लास नोट्स के बारे में, जिसमें हमारा चैप्टर चल रहा है ट्रिग्नोमेट्री और उसका पार्ट देख रहे हैं हम पार्ट नंबर 15 जो कि लास्ट पार्ट है। एक क्वेश्चन हम कर चुके हैं, बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 87 के बारे में। क्या कह रहा है क्वेश्चन नंबर 87 देखिए, 4 पाई अपॉन 15 रेडियन जो है उसको डिग्री में बदलो, तो कोई दिक्कत नहीं है। पाई रेडियन को डिग्री में क्या लिखते हैं 180, तो लिख लीजिए 180 बस। तो 4 अपॉन 15 पाई रेडियन को डिग्री में लिखना है जो कि होता है 180 बस। आगे आपका आंसर 15 से सीधा कट रहा है, ये 15 से ये चला जाएगा आपके कितना 12 बार, और 12 का 4 से गुणा कितना 48, ये आ गया डिग्री। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 88। रेडियन में दे रखा है, डिग्री में बदलना है, बदल सकते हैं। अब देखिए हमें पता है कि जो पाई रेडियन होता है वो डिग्री में होता है 180 डिग्री, कोई दिक्कत नहीं। एक रेडियन जो है वो डिग्री में होगा 180 बटा पाई, यहाँ तक भी कोई दिक्कत नहीं। पाई का मान भी पता है बाईस बटा सात होता है, वो भी रखेंगे अभी। तो जब आपको एक रेडियन का डिग्री में मान पता है 180 अपॉन पाई, तो आपको वन बाई सिक्स रेडियन का मान पूछ रहा है, तो बता सकते हैं आसानी से one radian is equals to 180 upon pi. तो वन बाई सिक्स रेडियन क्या होगा, तो जो वन की वैल्यू उसको वन बाई सिक्स से मल्टीप्लाई करवा देते हैं। तो ये लीजिए, ये है वन की वैल्यू, पाई को लिख लिया बाईस बटा सात, सात चला गया ऊपर, ये वन की वैल्यू आई, हमें वन बाई सिक्स रेडियन चाहिए तो इसका वन बाई सिक्स से मल्टीप्लीकेशन। आगे आपका आंसर छह से ये गया कितना तीस, ये गया ग्यारह, ये कितना पंद्रह, पंद्रह का सात से हम गुणा कर सकते हैं। तो पंद्रह का अगर आप सात से करेंगे तो कितना हो जाएगा, पंद्रह का सात से करने पर ये आपको देगा कितना वन जीरो फाइव।
आंसर हम कह सकते हैं 105 बटा ग्यारह डिग्री हमारे पास आ चुका है। अब जैसा कि आपको पता है, इसको आप डिग्री के बाद मिनट और सेकंड तक लेकर जा सकते हैं तो ये भी आपका आंसर है, अगर ऑप्शन में ये है तो। और अगर ऑप्शन में और भी अच्छे से सॉल्व कर कर इसको मिनट सेकंड तक लेकर गए हैं तो आप भी इसको और आगे तक ले जा सकते हैं। तो लेकर जाते हैं अब इसको और आगे तक, कैसे होगा देखिएगा। 105 बटा ग्यारह है ये तो इसको आगे लेकर जाएँ हम तो किस तरीके से होगा, आपको तरीका मैंने बता रखा है, देखिए 105 बटा ग्यारह, ठीक है। तो क्वेश्चन का आंसर तो वैसे ये आ गया आपके पास 105 अपॉन 11 डिग्री। अब मैं इसको मिनट सेकंड तक लेकर जाना चाह रहा हूं, तो इसी को आगे लेते हैं हम 105 अपॉन 11, इसको बदलना है मिनट सेकंड तक। अगर ऑप्शन में ये है तो ये आंसर, नहीं तो और आगे लेकर गए हैं तो और आगे हम इसको ले जा सकते हैं। भाग देते हैं, इसका डिग्री है, कितनी बार गया सबसे पहले, अगर इसका भाग देंगे तो 10 बार दे दें तो ये 110 हो जाता है, तो 9 बार चला जाएगा, 9 बार में 99 हो गया, कितना बच गया 6 डिग्री, कोई दिक्कत नहीं। तो ये आ गया आपके 9 डिग्री, 6 डिग्री है, शेषफल बचा है, इसको बदलते हैं मिनट में। तो एक डिग्री में कितना मिनट होता है, एक डिग्री में मिनट होता है 60, तो 6 डिग्री में कितना होगा, 60 से मल्टीप्लाई कर दिया तो ये हो गया 360 मिनट। अब इस 360 मिनट में अभी भी हमको भाग देना है किसका, 11, ठीक है। कितनी बार जाएगा, तीन बार तो जाएगा ही, कितना आ गया 30, और भी जा रहा है कितनी बार, दो बार, तो ये आ गया। अब ये कितना आ गया 8, जो कि क्या हो गया मिनट। तो ये क्या है 32 मिनट, तो इसका मतलब अभी हमको आंसर मिला 9 डिग्री 32 मिनट। और भी आगे जाना है सेकंड तक तो भी जा सकते हैं। अब इस मिनट को सेकंड में बदलना है तो इस 8 मिनट को सेकंड में बदलना है तो एक मिनट में सेकंड होते हैं 60, तो 8 में कितने होंगे, 60 से गुणा कर लो, कितना आ गया 480 सेकंड। अब 480 में आपको डिवाइड करना है किससे, 11 से कर लेते हैं। कितनी बार जा रहा है सबसे पहले, चार बार ही जा रहा है, कितना हो गया 44, तो 44 हो गया, ये कितना रह गया 4, फिर ये क्या आया 0, तो ये 40 हुआ। तो अभी भी जा रहा है कितनी बार, अभी जाएगा तीन बार, तो ये 43, 43 सेकेंड। तो इसका मतलब आंसर आ गया हमारे पास 105 बटा ग्यारह डिग्री जो है वो हम कह सकते हैं 9 डिग्री 32 मिनट और 43 सेकंड जो है वो हम परफेक्ट आंसर कह सकते हैं। अगर ऑप्शन यहीं पर खत्म है तो यही, और अगर यहाँ पर है तो ये भी हम निकाल सकते हैं। ये था आपका क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 88। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन 89 के बारे में। क्या कह रहा है 89, देखिए जरा।
11 डिग्री 15 मिनट को रेडियन में बदलने को कह रहा है। ठीक है, बदल लेते हैं। तो 11 डिग्री 15 मिनट को रेडियन में बदलने को कह रहा है। 11 डिग्री 15 मिनट मिनट को पहले डिग्री में बदलते हैं तो हम दे देंगे 60 का भाग। ठीक है, ये आ गया कितना? चार। तो ये हो गया 11 डिग्री और एक बटा चार डिग्री। तो इसको ऐड कर लिया तो एलसीएम कितना? चार। चार का ग्यारह से चौवालीस और एक कितना? पैंतालीस बटा चार डिग्री आ गया अब हमारे पास। अब हमको इसको रेडियन में बदलना है तो बदल सकते हैं। हमें पता है कि 180 डिग्री जो है वो कितने रेडियन के बराबर होता है। क्वेश्चन नंबर 89, 45 अपॉन फोर ये किसमें है? डिग्री में। हमको बदलना है इसको रेडियन में, तो हमें पता है कि 180 डिग्री रेडियन में किसके बराबर होता है? पाई के। तो वन डिग्री किसके बराबर होगा? पाई बटा 180 रेडियन के। हमें कितने डिग्री है? 45 बटा चार डिग्री है, तो एक डिग्री का मान ये है, तो 45 बटा चार का मान क्या होगा? इसी को 45 बटा चार से गुणा कर लेते हैं, तो पाई बटा 180 इसका गुणा किया 45 बटा चार। अब जो कटने के लिए उसको काट लेते हैं। 45 से क्या ये कैंसिल हो रहा है क्या? बिल्कुल हो जाएगा। 45 का डबल होता है 90 और 90 का डबल होता है 180, तो 45 से ये जाएगा चार बार। तो फाइनली आंसर आ जाएगा पाई अपॉन 16 रेडियन जो है वो हमारा आंसर होगा क्वेश्चन नंबर 89 का। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन 9090 के बारे में, देखिएगा। क्वेश्चन नंबर 90 क्या कह रहा है? डिग्री, मिनट और सेकंड में देकर रेडियन में पूछा है, निकाल सकते हैं, कोई बड़ी बात नहीं है। तेरह डिग्री प्लस सात मिनट और ये तीस सेकंड जो है, इस सेकंड को बदल लेते हैं हम मिनट में, तो ये मिनट हो गया कितना? एक बटा दो। ठीक है, ये बदल गया मिनट में। तो तेरह डिग्री तो अपनी जगह पर ही है, सात मिनट और आधा मिनट कितना हो गया? साढ़े सात मिनट, जिसको मैं लिख सकता हूं पंद्रह बटा दो मिनट। कोई दिक्कत नहीं। अब इस मिनट को बदलते हैं हम किसमें? डिग्री में, तो इसको डिवाइड करेंगे साठ से, तो ये कर दिया साठ से, ये चला गया चार, तो तेरह डिग्री प्लस ये हो गया चार इंटू दो कितना? आठ। तो इसको मैं डिग्री में फाइनली लिख सकता हूँ, ये एट आया, तेरह का एट से और प्लस क्या करना है वन, तो ये अस्सी और आठ का तीन से चौबीस, तो अस्सी और चौबीस हम देखें तो एक सौ चार और एक कितना? एक सौ पाँच। ये आया हमारे पास अभी तक किसमें? डिग्री में। अब इसको रेडियन में बदलना है, तो हमें नियम पता है रेडियन में बदलने का कि 180 डिग्री रेडियन में होता है पाई के, तो एक डिग्री होगा पाई बट्टा 180 के, लेकिन डिग्री एक नहीं है, 105 बटा आठ है, तो जो एक का मान है उसका हम गुणा करवा देंगे किससे? 105 बटा आठ से।
बस जो कैंसिल हो रहा है, जैसे कि ये पंद्रह से और ये पंद्रह से कैंसिल हो रहा है, पंद्रह से ये गया कितना, पंद्रह से ये चला जाएगा बारह बार, पंद्रह से ये भी कैंसिल हो जाएगा, कितनी बार जाएगा, पंद्रह से ये चला जाएगा आपके सात बार, सॉरी पंद्रह से ये चला जाएगा कितना आपके, पंद्रह से ये गया सिंह नब्बे एक सौ सात बार, ठीक है। चलिए तो आंसर आ गया आपका, क्या हो गया आंसर, सेवन पाई अपॉन ये हो गया कितना अस्सी और आठ का दो से सोलह, तो ये हो गया कितना नाइन्टी सिक्स। तो फाइनली आंसर हो गया सेवन पाई अपॉन नाइन्टी सिक्स जो है वो तेरह डिग्री सेवन मिनट और थर्टी सेकेंड का रेडियन में मान हो जाएगा। तो ये था हमारा क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर नाइन्टी। अब हम बात करेंगे क्वेश्चन नंबर 91 की हमारे नेक्स्ट पार्ट में, जो कि लास्ट पार्ट होगा। वैसे तो कहा यह गया था ये लास्ट पार्ट है, लेकिन समय के देखते हुए पांच क्वेश्चन और रह गए, पांच से छह क्वेश्चन, वो हम नेक्स्ट पार्ट पे ले लेंगे, ठीक है। तब तक चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट बॉक्स में कमेंट्स कीजिए। Thank you so much.
Please like, share, subscribe Digital Tyari.